तो गाईज आज तारीक हो चुकी है 20 जुलाई 2020 और आज इस वीडियो में हम आज के दिन की हर एक क्रिकेट खबर के बारे में बात करने वाले हैं आज के दिन की जो सबसे पहली खबर है वो निकल कर आ रही है BCCI के जनरल मैनेजर को लेकर जिन्होंने अभी अभी अस्तीफा दे दिया है साथ ही साथ IPL 2020 को लेकर भी दो बहुती बड़ी खबर हम सभी के सामने निकल कर आ रही है और साथ ही T20 World Cup के उपर भी एक अंतिम फैसले को लेकर भी काफी बड़ी खबर है और आज इस वीड़ो में हम 20 जुलाई 2020 की हर एक क्रिकेट खबर के बार में बात करने वाले है तो गाइस अगर आज की दिन की सबसे पहली क्रिकेट खबर की तरफ बड़े तो वो निकल कर आ रही है इंगलेंड और वेस्ट इंडिस के टेस्ट मैच को लेकर वेस्ट इंडिस की टीम कल तग 200 से उपर के टोटल तक पहुँच चुकी है लेकिन अभी भी इंगलेंड की भारी भरकम लीड के आगे वेस्ट इंडिस की टीम काफी पीछे है और इंगलेंड की कारागर की इनबाजी के सामने West Indies की टीम लगातार लुडग तुई नजर आ रही है और कहीं न कहीं West Indies की टीम प्रती बोल के हिसाब से इस मुकाबले से लगातार बाहर होती हुई जा रही है और England की टीम इस मुकाबले में काफी जाद अच्छी पकड बना चुकी है तो गाईज अब अगर आज के दिन की दूसरी सबसे बड़ी क्रिकेट कपर की तरफ बड़े तो वो निकल कर आ रही है IPL 2020 के ओपर अंतिम फैसले को लेकर दरहसल दोस्ता आज ही 20 जुलाई 2020 की शाम को ICC की एक मिटिंग होने वाली है और इस मिटिंग में काफी बड़े बड़े फैसले लिये जाने है पूरी अंतर आश्ट्री क्रिकेट को लेकर इस मिटिंग में काफी ज़्यादा फैसले लिये जाएंगे और IPL 2020 के ओपर भी अंतिम फैसला आज ही अब को देखने को मिलने वाला है और IPL 2020 के venue को, starting date को और साथ ही साथ इसके schedule को लेकर कई सारी बड़ी बड़ी खबरे हमके आगे आगे इन वाले दिनों में कुछ दिख सकती है तो guys अब अगर आज के दिन की तीसरी सबसे बड़ी खबर के बारें बात करें तो वो निकल कर आ रही है T20 World Cup 2020 को लेकर दरसल दोस्तों आज ही International Cricket Council की जो आज meeting होने वाली है इसी meeting में T20 World Cup के ओपर भी एक final फैसला आने वाला है इसकी पूरी उमीद है कि आज ही ICC या तो T20 World Cup को postpone कर देगा या फिर T20 World Cup को cancel कर देगा याने कि दोस्तों आज ही ICC की meeting में T20 World Cup के ओपर अंतिम फैसलाम को सुनने को मिलने वाला है तो गाईस अगर आज के दिन की चोथी सबसे बड़ी खबर के बारें बात करें तो वो निकल कर आ रही है BCCI के General Manager सभा करीम को लेकर दरहसल दोस्तों अभी हाली में कुछी दिन पहले BCCI के पुराने CEO राहूल जुहरी ने अस्तीफा दे दिया था और अब इसके ठीक बात कल ही 19 जुलाई को BCCI के General Manager सभा करीम ने भी BCCI से अपना resignation ले लिया है और अब BCCI अपने नए CEO के साथ साथ अपने नए General Manager को भी ढूंड रही है तो गाई सब अगर आज के दिन की पांच भी सबसे बड़ी ख़बर के बारें बात करें तो वो निकल कर आ रही है BCCI की नई sponsorship को लेकर दोस्तों अभी कुछी समय पहले पिछले 12-13 सालों से चल रही BCCI के साथ नाई की जो भारतिया टीम के लिए kits बनाती है उन्होंने भी ये announce कर दिया था कि वो BCCI के साथ अपना contract तोड़ने वाली है और यह contract September में अंड होने वाला है और इसके ओपर एक छोटी सी ख़बर न sponsor को भी ढूंड रही है तो गाइस यह थी 20 जुलाई 2020 से जुड़ी हर एक लिटेस से लिटेस क्रिकेट खबर तो गाइस आपके हिसाफ से क्या इस साल IPL 2020 हो पाएगा किया आज ICC की मिटिंग में IPL 2020 वर्ट के उपर अंतिव फैसला आएगा नीचे comment box में बताना ना बैल आइकन को दबाना ना भूलिएगा